नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar में दो सीट पर उपचुनाव हो रहे हैं और ऐसे में दो मुख्य विपक्षी दल यानी एक दूसरे के विपक्ष में चुनाव लड़ते हैं वो मैदान में हैं, लेकिन बाकी जो क्षेत्रीय पार्टियाँ हैं वो कहाँ हैं? ये परिस्थिति आखिर बन क्यों रही है कि 14 तारीख तक नामांकन की जो तारीख है वो है और उसके पहले ही ये सारा मामला सामने आ रहा है कि कई दल चुनाव लड़ने से पीछे भी हट रहे हैं। दरअसल Bihar में जब चुनाव को लेकर चर्चा हो रही थी उसी दरमियान चिराग पासवान को लेकर भी चर्चा थी कि चिराग पासवान चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे। हालाँकि देखना ही होगा कि चिराग चुनाव को लेकर जिस तरीके से तैयारी कर रहे थे और अब जो खबर निकलकर सामने आ रही है उसमें क्या कुछ मामला है, क्यों चिराग पासवान इस चुनावी मैदान में नहीं उतर रहे हैं, आखिर समर्थन किसे कर रहे हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। बात की जाए तो मोकामा में अनंत सिंह हैं और दूसरी तरफ ललन सिंह हैं, जो हाल ही में जदयू से भाजपा में शामिल हुए और उन्हें टिकट दिया गया। लेकिन अब मोकामा की जो परिस्थितियाँ हैं वो बदल सकती हैं। वो बदल कैसे सकती है? तो अगर मुकेश सहनी अपने प्रत्याशी को उतारते हैं, चिराग पासवान के बारे में पिछले दो दिनों से खबरें आ रही हैं। दो दिन पहले चिराग पासवान की पार्टी की बड़ी बैठक हुई, कोर कमेटी की बैठक हुई। इस बैठक में आगामी चुनाव को लेकर चर्चा हुई थी, लेकिन मोकामा चुनाव को लेकर जब चर्चा हुई तो इस बात पर भी चर्चा हुई कि चिराग मोकामा में चुनाव नहीं लड़ने जा रहे हैं। हालाँकि अभी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है पार्टी की तरफ से, लेकिन पार्टी सूत्रों की माने तो चिराग पासवान चाहते हैं कि अचानक से वो उपचुनाव में अपना दाव ना आजमाए। चिराग पासवान ये चाहते हैं कि लंबे समय बाद वो Bihar में चुनाव लड़ेंगे, Bihar के तमाम सीटों पर लड़ेंगे या किसी दल के साथ समझौता कर कर लड़ेंगे, लेकिन उपचुनाव में चिराग पासवान लड़ने के मूड में नहीं है। बात की जाए तो बोचहां चुनाव में भी यही मसला सामने आया था। चिराग ने अंतिम समय में यह तय किया कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे और शायद ये फैसला उनके पार्टी के हित में रहा, इसलिए कि उपचुनाव में अगर पार्टी हारती है तो मनोबल और मनोस्थिति में काफी बदलाव आता है। अगर बात की जाए तो चिराग पासवान इस चुनाव में नहीं उतरते हैं तो एक बार फिर से चिराग पासवान 24 और 25 की तैयारी में लगेंगे। हालाँकि उन्होंने पहले ही स्पष्ट किया है कि उनका लक्ष्य आगे आने वाले दिनों में यानी 29 और 30 का है। वो लंबी राजनीति Bihar में करना चाहते हैं और यही वजह है कि चिराग पासवान लगातार Bihar के अलग-अलग हिस्सों में घूम रहे हैं। अब सवाल उठता है कि चिराग पासवान समर्थन किसे करेंगे, तो जहाँ एक तरफ Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का वो विरोध कर रहे हैं, वहीं भारतीय जनता पार्टी का भी वो विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं।
चिराग की पार्टी के तरफ से ललन सिंह कई बार चुनाव लड़ चुके हैं, तो ये कयास लगाए जा रहे हैं कि चिराग पासवान ललन सिंह को समर्थन कर दे। लोक जनशक्ति पार्टी के नेता हैं और वो जदयू में उसके बाद शामिल हुए थे। तो ये अब कहीं ना कहीं Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव को भी एक बड़ा झटका लग सकता है। मोकामा में अगर चिराग पासवान समर्थन ललन सिंह को करते हैं तो कहीं ना कहीं वो वोट बैंक ललन सिंह के खाते में जाएगा। मुकेश सहनी अपने प्रत्याशी को उतारेंगे या नहीं उतारेंगे, इस बात पर भी फैसला नहीं हुआ है, लेकिन जल्द ही फैसला मुकेश सहनी कर देंगे। वो इंतजार कर रहे हैं राष्ट्रीय जनता दल के प्रत्याशी उतारे जाने का। लेकिन चिराग की तरफ से जो खबर निकलकर सामने आ रही है, चिराग ने खुद कहा था कि संसदीय बोर्ड के जो अध्यक्ष है उल्लास पांडे वो फैसला लेंगे। तो पिछले दिनों राजू तिवारी सहित तमाम नेता मौजूद थे और उनके मौजूदगी में यह फैसला हुआ है। अब देखने वाली बात होगी कि आधिकारिक तौर पर चिराग पासवान कब तक फैसला लेते हैं, क्या कुछ बातें निकलकर सामने आती हैं या पार्टी के तरफ से क्या आधिकारिक बयान आता है। लेकिन सूत्रों की माने तो चिराग पासवान चुनाव नहीं लड़ने जा रहे हैं और कहीं ना कहीं ललन सिंह को अगर वो समर्थन करते हैं या ललन सिंह को समर्थन करते हुए नजर आते हैं तो एक बार फिर से बड़ी मुश्किल में पड़ेंगे नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव। नीतीश कुमार की वजह से Bihar में तेजस्वी के वोट बैंक में भी कमी आएगी, जिस बात का जिक्र चिराग लगातार करते हुए आए हैं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six.